नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी लोग देख रहे होंगे कि हम लोग UPSC और state PCS prelims को ध्यान में रखते हुए आपकी ये सभी क्लासें कवर की जा रही हैं। और इसमें आप देखेंगे कि आपका इतिहास भी कवर किया जाएगा और इसमें आपका भूगोल भी कवर किया जाएगा, इसमें संविधान, अर्थव्यवस्था, विज्ञान। आप लोग जो प्रीलिम्स का पहला पेपर देखते हैं ना, और यही पेपर आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण रहेगा, तो इसमें जितने भी सब्जेक्ट आते हैं उन सभी सब्जेक्ट के बारे में हम लोग बात करेंगे। और मेरा ऐसा मानना है कि ये सभी क्लासें आपके प्रीलिम्स के लिए तो काफ़ी महत्वपूर्ण है और साथ में ही आपका बेस मजबूत होगा और इससे आपको मुख्य परीक्षा में भी फ़ायदा मिलेगा, लिखित परीक्षा में भी आपको फ़ायदा मिलेगा। आपने देखा होगा कि हमने पिछली क्लास में जो दक्षिण भारत के आप देखते हैं वंश, उनके बारे में एक ओवरव्यू लिया हुआ था। आज की इस क्लास में हम लोग पूर्व मध्यकालीन भारत के जो भी राजवंश रहे हैं उन सब पर हम लोग बात करेंगे। लेकिन इससे पहले एक आप लोगों को जानकारी दे देता हूं कि देखिए, आपकी एक सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से, और इसी में सभी आपकी क्लासें डली रहेगी। ठीक है, वहां जाकर आप लोग क्रमशः इन्हें देख सकते हैं। तो भारत के, के इतिहास में, भारत इतिहास में सात सौ पचास, सात सौ पचास ईस्वी से लेकर बारह सौ ईस्वी के काल को पूर्व मध्यकाल कहते हैं। क्या कहते हैं? पूर्व मध्यकाल कहते हैं, यानी कि मध्यकाल के पूर्व की घटना है। इस काल में उत्तर एवं दक्षिण भारत में विभिन्न राजवंशों, राजवंशों का उदय हुआ और इस समय उत्तर भारत के भारत के अधिकांश राज्य राजवंश राजपूत थे। क्या थे? राजपूत थे। और इसलिए इस युग के इतिहास को राजपूत युगीन इतिहास भी कहा जाता है। क्या कहते हैं? राजपूत युगीन इतिहास भी कहा जाता है, क्योंकि आप देखिए कि जब राजपूत शासक ही होंगे, राजवंशी होंगे, तो आप कह देते हैं ना कि उसको, उस युग को एक तरह से आप लोग राजपूत इतिहास कह लीजिए। ठीक है, फिर आप देखेंगे उत्तर भारत की राजनीतिक स्थिति की बात करें इस समय, तो पांचवी शताब्दी के अंत तक, अंत यानी कि छठी शताब्दी के पूर्वार्ध में गुप्त साम्राज्य का पतन हो जाता है और विदेशों से हूणों के होने वाले आक्रमण और तथा आंतरिक विघटन गुप्त साम्राज्य के पतन के मुख्य कारण थे, और जिसके परिणाम स्वरूप गुप्त साम्राज्य के प्रांतीय शासकों ने अपनी स्वतंत्रता घोषित कर उत्तर भारत के विभिन्न भागों में अपने स्वतंत्र राज्य स्थापित कर लिए थे और पाटलिपुत्र के स्थान पर कन्नौज के रूप में उत्तरी भारत के एक नवीन राजनीतिक केंद्र का उदय होता है। और डॉक्टर ईश्वरी प्रसाद ने इस काल को भारत इस काल इस काल के भारत को राज्य के अंदर राज्यों का काल कहा था। क्या तक कहा था? राज्य के अंदर राज्यों का काल कहा था। इस काल के दौरान दूसरा महत्वपूर्ण परिवर्तन जो हुआ वह था सामंतवाद का उत्कर्ष, जिसके में भारतीय इतिहास को प्राचीन से मध्यकाल में रूपांतरित किया। इसमें राजपूतों की उत्पत्ति की अगर बात करें कि राजपूत आखिर उत्पन्न कहाँ से हुए, कहाँ से आए, तो राजपूतों की उत्पत्ति के संदर्भ में भिन्न भिन्न मत हैं, प्रचलित हैं। कोई कहीं से मानता है, कोई कहीं से मानता है। कुछ लोग इन्हें विदेशियों का सिद्धांत मानते हैं कि राजपूत जो थे विदेशी विदेशियों की संतान थे। कुछ विद्वान इन्हें भारत में रहने वाली एक जाति मानते हैं। विदेशी उत्पत्ति के मतों में कर्नल जेम्स टाड और तथा विलियम क्रुक और स्मिथ प्रमुख विद्वान हैं, जिन्होंने राजपूतों को विदेशी उत्पत्ति का माना है। उनमें आप देखिए कर्नल जेम्स टाड हैं और विलियम क्रुक स्मिथ हैं। और टाड के अनुसार अगर हम लोग बात करें तो राजपूत सीथियन सीथियन की संतान थे। और क्रुक के अनुसार अगर हम लोग बात करें तो विदेशी जातियों के धर्म शुद्धिकरण से राजपूतों का उदय हुआ था। वही अगर हम लोग स्मिथ की बात करें तो इन्होंने माना है कि इनकी उत्पत्ति यानी कि राजपूतों की उत्पत्ति शकों तथा हूणों से हुई है। किससे? शकों तथा हूणों से हुई है। राजपूत की, राजपूतों की भारतीय उत्पत्ति के सिद्धांतकार में गौरी शंकर ओझा, हरि हीराचंद ओझा इत्यादि विद्वान है। आप सोचिए, जो विदेशी विद्वान थे उन्होंने विदेशी माना है राजपूतों को, और जो भारतीय है उन्होंने भारतीय माना। इन्होंने राजपूतों को प्राचीन क्षत्रिय क्षत्रियों का ही वंशज माना। और वही दशरथ दशरथ शर्मा और विशंभर शरण पाठक ने इन्हें ब्राह्मणों से उत्पन्न माना है। इनका मानना है कि ये ब्राह्मण से उत्पन्न हुए थे। राजपूतों की उत्पत्ति के बारे में मान्य मत यह है कि इनकी उत्पत्ति भारतीय समाज की विविध जातियों तथा जनजातियों के साथ उन विदेशी आक्रमणकारी जातियों से भी हुई है जो भारतीय परंपरा में रस रच बस गए थे। उदाहरण के लिए बनाफर राजपूतों को वन वनस्फर और तोमर राजपूतों को हूड़ तोरमार से जोड़ा जाता है। कुछ विद्वान आप देखेंगे तो राजपूतों को आबू पर्वत पर वशिष्ठ के अग्निकुंड से उत्पन्न हुआ मानते हैं कि अग्निकुंड हुआ उसमें से राजपूत निकले थे। यह सिद्धांत चंदबरदाई के पृथ्वीराज रासो पर आधारित है तथा प्रतिहार और चालुक्य चौहान और परमार राजपूतों का जन्म इससे माना जाता है। तो यही कहानी है इनके जन्म को लेकर, इनकी उत्पत्ति को लेकर। और राजपूतों की उत्पत्ति के संबंध में विभिन्न मत दिए गए, इतिहासकार हो गए इन्होंने जिसे माना, जैसे डी आर भंडारकर और ईश्वरी प्रसाद, इन्होंने विदेशी विदेशी मूल के लोगों से उत्पत्ति मानी है कि राजपूत विदेशी मूल के लोगों से उत्पन्न हुए थे। कनिंघम ने यूची कुषाण वंशज का माना है, जेम्स टार ने सीथियन माना है, गौरीशंकर ओझा और हर हीराचंद ओझा ने प्राचीन क्षत्रियों का वंश माना है। पृथ्वीराज रासो चंदबरदाई कृत ने इन्हें अग्निकुंड का सिद्धांत, विलियम क्रुक ने विदेशी जातियों का धर्म शुद्धिकरण से माना है। ठीक है, और प्रमुख राजपूत वंशों में देखें तो आप देखेंगे मालवा के परमार हो गए, कन्नौज के गहड़वाल हो गए, अजमेर के चौहान हो गए, जिजाक भुक्ति के चंदेल हो गए, दिल्ली के तोमर हो गए, जबलपुर के कलचुरी हो गए। ठीक है। और परमार वंश में देखें तो मालवा, परमार वंश में अगर आप देखें तो मालवा के परमार, इस वंश की जानकारी के साहित्यिक स्रोतों में पद्मगुप्त का नौ सहसांक चरित है, मेरुतुंग की प्रबंध चिंतामणि है, अलवर्णी फरिश्ता और आईने अकबरी का विवरण भी प्रमुख है। इनके बारे में आप देखिए कि परमार वंश जो मालवा का था, इन जो भी आपके साहित्यिक स्रोत हैं इन सभी से हम लोग इस वंश के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। वहीं अगर हम लोग पुरातात्विक स्रोतों में देखें तो हसोल हसोल अभिलेख सीयक द्वितीय का था, उज्जैनी अभिलेख, उज्जैन अभिलेख एक वाक्पति मुंज का था, बांसवाड़ा और बैतमा अभिलेख ये भोज का था। तो इनसे हम लोग ये आपके पुरातात्विक स्रोत हो गए। परमार परमारों की कई शाखाएं थी और इनकी मुख्य शाखा मालवा पर शासन करती थी और उनकी राजधानी धार हुआ करती थी। ये मध्य प्रदेश का क्षेत्र है। और प्रारंभ में इनकी राजधानी उज्जैन हुआ करती थी। और उज्जैन आप देखते हैं महाकालेश्वर मंदिर अभी भी आप लोग घूमने जाते होंगे। अठारह सौ माफ करिए आठ सौ बारह ईस्वी एडी के लगभग राष्ट्रकूट शासक गोविंद तृतीय ने प्रतिहारों से मालवा जीतकर वहां उपेंद्र नामक व्यक्ति को नियुक्त किया था। उपेंद्र का अन्य नाम अगर देखें तो कृष्णराज भी मिलता है। इस वंश के प्रारंभिक शासकों में वैर वैर वैरी सिंह पिथम था, सियक पिथम, वाकपति पिथम और वैरी सिंह द्वितीय के नाम से भी मिलते हैं। सियक द्वितीय की बात करें, सियक द्वितीय अथवा श्रीहर्ष, इसका समय रहता है 945 से 972 तक। इस वंश का प्रथम स्वतंत्र एवं प्रतापी शासक था और इसने अपने वंश को राष्ट्रकूटों की अधीनता से मुक्त कर लिया था। और इसके दो पुत्र हुए, एक तो मुंज और एक था सिद्धराज। अगर हम लोग वाक्पति वाक्पति मुंज की बात करें तो सियक द्वितीय का उत्तराधिकारी इसने बल्लभ, पृथ्वी बल्लभ, वल्लभ, अमोघ वर्ष इत्यादि उपाधियां धारण की थी। और इसके समय में मालवा के परमारों की शक्ति का उत्कर्ष हुआ। उसने त्रिपुरी के कलचुरी, त्रिपुरी के कलचुरी तथा और देखेंगे आप लोग त्रिपुरी के कलचुरी और तथा चालुक्य नरेश तैलप द्वितीय को पराजित किया था। और आप देखेंगे तैलप द्वितीय को इसने छह बार पराजित किया था, किंतु सातवें युद्ध में तैलप द्वितीय ने इसे बंदी बना लिया था और उसकी हत्या कर दी थी। मुंज कला एवं साहित्य का महान संरक्षक भी था और इसने धार में मुंज सागर झील का निर्माण करवाया था। किसने? मुंज ने। वह महान प्रतिभा संपन्न कवि एवं विद्वान संरक्षक भी था। इसके दरबार में पद्मगुप्त, धनंजय, दसरूप के जो लेखक थे, धनिक तथा हलायुध आदि विद्वान भी रहते थे। ये आप देखेंगे, आप लोगों को दिखाई भी दे रहा होगा।
ये map है पूर्व मध्यकाल का, ठीक है। अगर इसमें देखना चाहें आप लोग तो देख लीजिएगा। इनका पूर्व मध्यकाल में ये सभी शासक रहे हैं, समझ रहे हैं। ऊपर आप देखेंगे यहाँ से कश्मीर, श्रीनगर, झेलम, लाखों, ठीक है, और नीचे कंगरा, अमृतसर, जलंधर, शिमला, यहीं आप देखेंगे। ये आप देखेंगे कि सिरसावा, भटिंडा, यहाँ आएंगे आप लोग। नीचे आप देखेंगे भतनेर और सिरसा, बीकानेर। फिर आप देखिए यहीं जोधपुर हो गया, जैसलमेर हो गया। तो इस तरह से आप देखेंगे आगरा, अलवर, ये जयपुर हो गया आपका। ये सभी क्षेत्र में फैला हुआ था, ठीक है, ये सभी साम्राज्य। तो इन्हें याद जरूर रख सकते हैं और रोक कर आप लोग पढ़ते रहिए। एक बार देखिए भारत के map को आप लोगों को जरूर याद रखना चाहिए, मुझे लगता है कि। सिंधुराज की बात करें तो मुंजी की मृत्यु के बाद उसका छोटा भाई सिंधुराज शासक बना और पद्मगुप्त द्वारा लिखित नौ साह सांकचरितम में इस, इसी परमार वंश नरेश के जीवन चरित्र का वर्णन किया गया है और इसने कुमार नारायण तथा सहसांक जैसी उपाधियां भी धारण की थी। और फिर आता है भोज परमार। ये आप देखिए कि सबसे महत्वपूर्ण वंश एक तरह से। इस वंश का ये दस एक हजार से एक हजार पचपन ईस्वी एडी तक रहता है। और इस वंश का सबसे प्रियता लोकप्रिय राजा जिसने जिसके समय में आप देखेंगे राजनीतिक और सांस्कृतिक दोनों ही दृष्टिकोण से परमार राज्य की उन्नति हुई। भोज के बारे, राजा भोज के बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा। भोज के उदयपुर प्रशस्ति में उस, उसकी राजनीतिक उपलब्धियों की चर्चा मिलती है। इसने कल्याणी के चालुक्यों और अनहेलवाड़ के चालुक्यों को पराजित किया और इसने चंदेल शासक विद्याधर से भी पराजित हुआ था। ये भोज शिक्षा और संस्कृति का महान उन्नायक था। इसने भोजपुर नगर की स्थापना की थी। धार में एक सरस्वती मंदिर बनवाया था, एक संस्कृत महाविद्यालय भी बनवाया था। उसके बारे में प्रचलित है कि वह हरेक कवि को प्रत्येक श्लोक के लिए एक लाख रुपए देता था। और आप लोगों ने भोजपुर मंदिर सुना होगा, ये मध्य प्रदेश में पड़ता है, भोपाल के आसपास। अब देखिए वो भी इसी का बनवाया हुआ है, ठीक है, भोजपुर मंदिर। भोज खुद महान कवि था और उसकी रचनाओं में श्रृंगार प्रकाश, श्रृंगार मंजरी, प्राकृत व्याकरण, भोज चंपू, कृत कल्प तरु, आयुर्वेद सर्वस्व, समरांगण सूत्रधार, सरस्वती कंठाभरण, युक्ति कल्प तरु प्रमुख हैं। उसके दरबार में भास्कर, भास्कर भट्ट, दामोदर मिश्र और तथा धनपाल जैसे विद्वान थे। चित्तौड़ में उसने त्रिभुवन मंदिर का भी निर्माण करवाया था। माना जाता है कि उसकी मृत्यु से विद्या तथा विद्वान दोनों निराश्रित हो गए थे और इसी हेतु शब्द प्रयुक्त हुआ है निर, निरावलंबा सरस्वती। भोज ने प्राचीन राजधानी उज्जैन को छोड़कर धारा को अपनी राजधानी बनाया था। बारहवीं सदी में तोमरों ने मालवा क्षेत्र पर कब्जा कर लिया और तेरह सौ पाँच में अलाउद्दीन खिलजी ने मालवा को अपनी सल्तनत में मिला लिया था। फिर आप देखेंगे कन्नौज के गहड़वाल आते हैं। गहड़वालों का मूल निवास स्थान विंध्याचल का पर्वतीय वन प्रांत माना जाता है। लगभग आप देखेंगे दस सौ अस्सी से दस सौ पचासी के मध्य चंद्रदेव ने गहड़वाल राजवंश की नींव कन्नौज में रखी थी और दिल्ली के तोमरों में ने भी उसकी अधीनता स्वीकार की थी। चंद्रदेव के पुत्र मदनपाल ग्यारह सौ चार से ग्यारह सौ चौदह तक रहता है। को तुर्क आक्रमणकारियों ने कन्नौज पर आक्रमण करके बंदी बना लिया था। उसके पुत्र गोविंद चंद ने कड़े संघर्ष के बाद उसे मुक्त कराया था, यानी कि छुड़ा लिया था उसे एक तरह से इनकी बंदगी में से। गोविंद चंद को आप देखें तो ये ग्यारह सौ चौदह से लेकर ग्यारह सौ पचपन तक रहता है और इस वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक था ये। और उसने आधुनिक पश्चिमी बिहार से लेकर पश्चिमी उत्तर प्रदेश तक समस्त भाग पर अपने अपने अधीन करके कन्नौज के प्राचीन गौरव को पुनः स्थापित किया था। उसने पालों से मगध जीता था और मालवा पर अधिकार भी कर लिया था। यह स्वयं बड़ा विद्वान था। उसने उसके लेखों में विविध विद्या विचार वाचस्पति कहा गया। उसके मंत्री लक्ष्मीधर ने कृत कल्पतरु नामक ग्रंथ की रचना भी की थी। इन लेखकों को जरूर याद रखा करेगा, इनकी रचनाओं को याद रखा करेगा। कई बार क्या होता है पूछ लेता है। फिर आप देखेंगे विजय चंद आता है और ये ग्यारह सौ पचपन से ग्यारह सौ सत्तर तक रहता है। इसके समय सेनवंशी शासक लक्ष्मण सेन ने आक्रमण किया था, किंतु वह युद्ध में पराजित हुआ था। इसके समय गहड़वालों की स्थिति कमजोर हो गई थी। दिल्ली चौहान नरेशों के अधिकार में चला गया था। जयचंद, और आप देखिए जयचंद आज भी मैंने देखा है कि जब भी कोई किसी के साथ गद्दारी करता है तो कहते हैं बड़ा जयचंद बन गया है वो। और एक तरह से आप सोचिए कि भारत का गद्दार कह, कहा जाता है इसे। अब क्या इसका इतिहास रहा है आप सभी जानते हैं कि पृथ्वीराज के बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा। कहते हैं कि पृथ्वीराज से अपनी व्यक्तिगत दुश्मनी निकालने के लिए इसने बाहरी देशों के को आक्रमण के लिए बुला लिया मुस्लिमों को, और आप देखिए कि वो आक्रमण किए और भारत को तहस नहस कर दिए, लूट ले गए और भारत पर बाहरी शक्तियों का राज हो गया। इस वंश का अंतिम शक्तिशाली शासक था ये जयचंद, और इसका समकालीन दिल्ली अजमेर का चौहान नरेश पृथ्वीराज तृतीय था। आख्यानों के अनुसार जयचंद की पुत्री संयोगिता का अपहरण पृथ्वीराज तृतीय ने किया और जिससे चौहानों की गढ़वालों से शत्रुता हो गई। और जयचंद ने देवगिरी के यादवों, गुजरात के सोलंकियों और तुर्कों को कई बार हराया। अपनी विजय के उपलब्ध में इसने राजसूय यज्ञ भी किया था। किसने? जयचंद ने, ठीक है। और आप देखेंगे कि इसने ग्यारह सौ ग्यारह सौ चौरानवे में चंदावर की युद्ध में मोहम्मद गौरी द्वारा वह पराजित हो गया था और मार डाला गया था इसे। पूर्व की ओर विस्तार के प्रयास में जयचंद को लक्ष्मण सेन बंगाल से भी पराजित होना पड़ा था। जयचंद जयचंद ने सांस्कृतिक विख्यात कवि श्रीहर्ष को संरक्षण दिया था, जिसमें नैसंद चरित और खंडन खाद्य नामक ग्रंथों की रचना की थी। एक आप देखिए कि मान लीजिए कि आ, कोई व्यक्ति है, वो अपने गांव में बाहरी आक्रमणकारी को बुलाता है और अपने यहाँ के राजा या अपने देश के दूसरे राजा को, अपने गांव के दूसरे राजा को, दूसरे जो भी रियासत थी उसे मरवा देता है। एक दिन वो बाहरी क्या करता है कि उसे जिसने बुलाया था, जिसने न्योता दिया था एक तरह से, उसे भी मार देता है। तो यही चंदावर जो आप देखते हैं, जो जयचंद के साथ ऐसे ही हुआ। आप देखिए कि जयचंद ने दोस्ती करके जो मोहम्मद गौरी को बुलाया हुआ था, मोहम्मद गौरी ही इसे ही मार देता है, ठीक है, चंदावर के युद्ध में। और आप देखते हैं चौहान वंश आता है। चौहान वंश के अनेक शाखाओं में सातवीं शताब्दी में वासुदेव द्वारा स्थापित शाकम शाकंभरी अजमेर के निकट के चौहान राज्य का इतिहास में विशेष स्थान है। इस वंश के प्रारंभिक इतिहास तथा वंशावली का ज्ञान हमें विग्रह राज द्वितीय के हर्ष प्रस्तर अभिलेख जयपुर राजस्थान तथा सोमेश्वर की विजोल विजोलिया प्रस्तर लेख से होती है। और इस वंश के प्रारंभिक नरेश कन्नौज के प्रतिहारों के सामंत थे और दसवीं शताब्दी में वाक्यपति राजप्रथम ने अपने को स्वतंत्र कर लिया था। उसके बाद उसका पुत्र सिद्धराज पर फिर विग्रह राज द्वितीय शासक हुआ। विग्रह राज द्वितीय ने चालुक्य शासक मूलराज प्रथम को पराजित किया था और भृगु कक्ष में आशापुरी देवी का मंदिर भी इसने बनवाया था। इसके पश्चात विग्रह राज तृतीय तत्पश्चात अजय राज बारहवीं शासक बनाए और अजय राज ने अजमेर नगर की स्थापना की थी। अजय राज का उत्तराधिकारी अर्णो राज होता है, ये 1130 से 1150 तक शासन करता है और इसने अजमेर के निकट महमूद की सेना को पराजित किया था। विग्रह राज चतुर्थ अथवा बीसल देव ये ग्यारह सौ तिरपन से ग्यारह सौ तिरसठ तक। अरुणो राज का प्रथम का पुत्र चौहान वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक, इसने इसकी सबसे बड़ी सफलता तोमरों को पराजित कर अपना सामंत बना बनाना था और इसने हरिकेल नामक संस्कृत नाटक की रचना की थी और इस नाटक के कुछ अंश अढ़ाई दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद की दीवारों पर भी आपको उत्कीर्ण किए गए हैं और इसके दरबार में ललित विग्रह राज का रचयिता सोमदेव निवास करता है करता था, ठीक है। और आप देखेंगे पृथ्वीराज तृतीय राम पिथौरा ग्यारह सौ छिहत्तर से लेकर ग्यारह सौ बानवे तक एडी, समझ रहे हैं। इसके पिता का नाम सोमेश्वर था और इसने बुंदेलखंड के चंदेल शासक परमर्दिदेव को पराजित किया था ग्यारह सौ बयासी में और इसने परम परमर्दिदेव के आला उदल नामक लोक प्रसिद्ध सेना नायकों से युद्ध किया और ग्यारह सौ छियासी में गुजरात के चालुक्य शासक भीम द्वितीय पर आक्रमण किया और ग्यारह सौ इक्यानवे में मोहम्मद गौरी तथा पृथ्वीराज तृतीय के मध्य प्रसिद्ध तराइन का प्रथम युद्ध हुआ, जिसमें गौरी को पराजित हुआ। और अगले ही वर्ष आप देखेंगे ग्यारह सौ बानवे में तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ था, इसमें गौरी ने पृथ्वीराज को पराजित किया था और इसे बंदी बना लिया गया था और कुछ समय बाद पश्चात उसकी हत्या कर दी गई थी। किसकी? पृथ्वीराज की, ठीक है। और तराइन के द्वितीय युद्ध से भारतीय इतिहास में एक युगांतिकारी परिवर्तन हुआ, जिसके बाद भारत में तुर्की राज्य की स्थापना हो जाती है। और पृथ्वीराज की मृत्यु के पश्चात आप देखेंगे गौरी ने उसके लड़के गोविंद को अपनी अधीनता में अजमेर का शासक बनाया था, किंतु कुछ समय बाद उसने विद्रोह कर दिया और ग्यारह सौ बानवे में कुतुबुद्दीन ऐबक ने चौहानों का दमन कर दिल्ली पर अपना अधिकार स्थापित कर लिया था। पृथ्वीराज तृतीय के राजकवि चंदबरदाई ने पृथ्वीराज रासो नामक अपभ्रंश महाकाव्य और जयानक ने पृथ्वीराज विजय नामक संस्कृत काव्य की रचना की थी। इन दोनों रचनाओं को याद रखिए, इनके लेखकों को भी याद रखिए। अन्य रचनाओं में जयचंद का हमीर महाकाव्य है, जो चौहानों के इतिहास और परंपराओं का विवरण देता है। फिर आप देखेंगे जिजाक भुक्ति के चंदेल आते हैं। इस वंश की जानकारी कृष्णा कृष्णमित्र के प्रबोध चंदोदय और राजशेखर प्रबंध कोश और जगनिक के अल्लाह आलाखंड से और खजुराहो अभिलेख ढंग से मिलती इस समय की जानकारी इकट्ठी होती है। चंदेल राज्य जाग जिजाक भुक्ति बुंदेलखंड में स्थापित हुआ। चंदेल प्रतिहारों के सामंत थे और नवी सदी के लगभग नन्नुक ने बुंदेलखंड में अपनी सत्ता स्थापित की और उसने खजुराहो को अपनी राजधानी बनाया। इसके प्रारंभिक शासकों में वाक्यपति, जयशक्ति, विजय शक्ति, साहिल प्रमुख थे। नन्नुक के पुत्र जयसिंह और अथवा जयजा का नाम यह प्रदेश जिजाक भुक्ति कहलाया, उसी के नाम पर इसका नाम पड़ गया। एक बात और आपको बता दूं, देखिए खजुराहो आप लोग जानते हैं कि छतरपुर जिले में पड़ता है, मध्य प्रदेश, तो इसी क्षेत्र की बात हो रही है। महोबा यहीं आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, लेकिन महोबा उत्तर प्रदेश में पड़ता है, ठीक है।
हर्ष की बात करें तो आप देखेंगे हर्ष का समय रहता है 900 से 925 तक। साहिल का पुत्र हर्ष प्रथम महत्वपूर्ण शासक था और इसी के समय चंदेल राज प्रतिहारों से स्वतंत्र हुआ था। खजुराहो के लेख में उसे परम भट्टार भट्टारक कहा गया है। फिर आप देखेंगे यशोवर्मन लक्ष्मण वर्मन, ये 930 से 950 ईस्वी तक एडी तक ये हर्ष का पुत्र था और इसने राष्ट्रकूटों से कलिंजर लिया और खजुराहो लेख में से गौंड, खस, कौशल, कश्मीर, मालव, चैदी, कुरु, गुर्जर आदि का विजेता बताया गया है। यहाँ यह महान निर्माता था। इसने खजुराहो के प्रसिद्ध विष्णु मंदिर का निर्माण करवाया था और उसमें प्रतिहार शासक देवपाल से प्राप्त वैकुंठ की मूर्ति स्थापित करवाई थी और इसके अतिरिक्त एक विशाल जलाशय भी बनवाया था इसने। फिर आप देखेंगे धंग आता है, ये 950 से 1002 तक रहता है ईस्वी एडी में, ठीक है। चंदेलों की वास्तविक स्वतंत्रता का जन्मदाता धंग को ही धंग ही था, इसे ही माना जाता है। इसने पूर्व के शासक प्रतिहार राज्य की सत्ता स्वीकार करते करते थे। इससे पूर्व जो भी आपके प्रतिहार शासक राज्य की सत, जो भी शासक थे इसके चंदेलों के, वो प्रतिहार राज्य की सत्ता स्वीकार करते थे, उनसे एक तरह से आप कहिए डरते थे। इसने कलिंजर पर अधिकार किया और उसे अपनी राजधानी बनाया था। उसने ग्वालियर, बनारस, प्रयाग तक के क्षेत्र जीत लिए थे और इसने कन्नौज पर विजय की और राजधानी पुनः कलिंजर से खजुराहो स्थानांतरित की। फरिश्ता की अगर हम लोग बात माने तो इसने कहा है कि एक से हजार एक में गजनी के आक्रमण के विरुद्ध उद, उद, उद भंडा भांडपुर भांडपुर के शासक सा, शाही शासक जयपाल का साथ दिया था इसने। और उसने खजुराहो में भव्य मंदिर का निर्माण भी किया जिसमें जिननाथ, विश्वनाथ, वैद्यनाथ आदि हैं। ये धंग ने बनवाए थे, ठीक है। 1002 में उसने प्रयाग के संगम में जल समाधि ली और प्राण त्याग दिए। उसने दरबार में माधव तथा राम नामक कवि भी रहते थे। फिर आप देखें गंड शासक हुआ, ए एक हजार दो से लेकर एक हजार उन्नीस, एक हजार दो से लेकर आप देखिए ग्यारह सौ उन्नीस तक इसका शासन रहा। धंग का उत्तराधिकारी था। इसने भी हिंदू शाही शासक आनंदपाल के साथ महमूद गजनवी के विरुद्ध एक हजार आठ नौ में हिंदू राजाओं के संगठन में भागीदारी की थी। फिर आप देखेंगे विद्याधर हुआ, चंदेल वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक था। मुसलमान मुसलमान लेखक लेखक इसका उल्लेख नंद एवं विदा के नाम से करते हैं और इसने प्रतिहार शासक राज्यपाल की हत्या की थी। महमूद गजनवी ने इसके समय दो बार उन्नीस सौ दस सौ उन्नीस और दस सौ बाईस में खजुराहो पर आक्रमण किया था। और कीर्ति वर्मन एक अन्य महत्वपूर्ण शासक था। इसके ही दरबार में प्रबोध चंद्रोदय के लेखक कृष्णमित्र का निवास था। और बारह सौ दो में बारह सौ दो में आप देखें तो बारह सौ दो में च, अंतिम चंदेल शासक परमर्दी देव की हत्या करके कुतुबुद्दीन ऐबक ने कलिंजर पर कब्जा कर लिया था। गुजरात अनहिलवाड़ का चालुक्य वंश। इस वंश की जानकारी मेरू तुंग कृत प्रबंध चिंतामणि सोमेश्वर कृत कीर्ति कौमुदी तथा जयसिंह सूरीकृत कुमार भूपाल चरित हेमचंद के द्रौश्रय काव्य आदि साहित्यिक स्रोतों और तलवाड़ा लेख, कादी लेख और वाडगर लेख से होती है। इस समय की जानकारी के स्रोत हैं ये सभी, ठीक है। इस वंश की तीन शाखाएं थी। प्रथम मालवा के पास मतामपुर, द्वितीय गुजरात और तृतीय लाट क्षेत्र में थी। गुजरात के चालुक्य शाखा की स्थापना मूलराज प्रथम ने की थी, 941 से नौ सौ पंचानवे तक रहता है। और इसने अपनी राजधानी अनहिलाड़ अनहिलवाड़ बनाई थी। इस वंश के का शासक जैन धर्म के पोषक थे। चालुक्य अथवा सोलंकी अग्निकुल से उत्पन्न राजपूतों में से एक थे, ठीक है। भीम प्रथम, ये आप देखेंगे 1021 से लेकर दस सौ अड़सठ तक इसका शासन रहा। इस वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था और हेमचंद के अनुसार माने तो इसने सिंध के राजा हम्मुक को पराजित कर उसे अपने अधीन किया था। और इसके समय में महमूद गजनवी ने 1025 में सोमनाथ पर आक्रमण किया था और इस अभियान में सोमनाथ का मंदिर नष्ट हो गया था। और माना जाता है कि भीम प्रथम ने ईंट तथा लकड़ी के मंदिर के स्थान पर सोमनाथ के में पत्थर का मंदिर बनवाया था। और भीमसेन प्रथम के सेनानायक भीमल ने माउंट आबू पर प्रसिद्ध दिलवाड़ा का जैन मंदिर भी बनवाया था। यह मंदिर विमल वसी के नाम से भी जाना जाता है और इसका उत्तराधिकारी कर्ण था। इसके कर्णेश्वर मंदिर, कर्ण सागर झील का निर्माण करवाया था। अनहिलवाड़ के कर्ण मेरू मंदिर का निर्माण भी का श्रेय भी उसी को दिया जाता है। फिर आप देखेंगे जय सिंह सिद्धराज ग्यारह सौ चौरानवे से, क्या माफी चाहता हूं, आप देखेंगे कि ग्यारह सौ तिरपन तक रहता है, ठीक, ग्यारह सौ तैंतालीस से ग्यारह सौ चौरानवे होगा। ए, एडी थोड़ी चल रहा है, ईस्वी चल रहा है। और उसने मालवा की परमार शासक यशोवर्मन को पराजित कर बंदी बना लिया था और मालवा विजय उपरांत उसने अवंती नाथ की उपाधि धारण की थी। और यज्ञ भी आप देखेंगे शैव तथा तथापि इसने जैन विद्वान हेमचंद को भी संरक्षण दिया था। सिद्धराज ने आबू पर्वत पर एक मंडप बनवाया था जहां उसने अपने सात पूर्वजों की गजारोही मूर्तियां स्थापित की थी। सिद्धपुर में रुद्र महाकाल का मंदिर भी बनवाया था इसने। देखिए यहाँ याद रखिएगा, इसका समय माना गया है कि ये दस सौ बानवे से दस सौ बानवे से आप देखिए कि ग्यारह सौ तैंतालीस तक, ठीक है, ये जरूर याद रखिएगा। ये डेट आप देखते हैं कि इसमें डेट गलत हो जाती है, इतना परेशान नहीं होने की ज़रूरत है। डेटों के लिए आप लोग बाद में लूसेंट या कोई स्पेशल बुक से रिवीजन करते हैं तो उसमें रट लीजिएगा, ठीक है। रटना ही है डेटें, डेटें कौन सी आपको कोई मंथ दे देता है। तो इसका दस सौ बानवे चौरानवे, कहीं तो आप देखेंगे बानवे मिलता है, कहीं चौरानवे मिलता है। तो दस सौ बानवे चौरानवे से लेकर ग्यारह सौ तैंतालीस तक रहता है, क्योंकि ग्यारह सौ तैंतालीस में आप देखेंगे कि इसकी डेथ हो जाती है, ये मर जाता है, ठीक। तो ये जरूर सुधार लीजिए। फिर आप देखेंगे कुमारपाल होता है और ग्यारह सौ तिरपन से लेकर ग्यारह सौ बहत्तर तक रहता है। यह एक शक्तिशाली शासक था, इसने शाकंभरी के चौहान शासक अर्णोराज को पराजित किया था। यह पहले शैव मतानुयायी था, उसने सोमनाथ के मंदिर जाकर भगवान शिव की उपासना भी की थी तथा शिव मंदिर भी बनवाए, परंतु आगे हेमचंद के प्रभाव में वह जैन बन गया था। अजयपाल, ये आप देखेंगे ग्यारह सौ तिहत्तर से ग्यारह सौ छिहत्तर तक रहता है। यह कट्टर कट्टर शैव था और जैन ग्रंथों जैन ग्रंथों के अनुसार इसने जैन साधुओं की हत्या करवाई थी, जैन मंदिरों को ध्वस्त करवाया था। एक महत्वपूर्ण सोलंकी शासक अर्जुन था। इसने धार्मिक सद्भाव को प्रेरित किया और मुसलमानों को भी मस्जिद बनवाने के लिए दान दिया था। भीम द्वितीय हुआ, इसने ग्यारह सौ उन्यासी में हुए मोहम्मद गौरी के हमले का सफलतापूर्वक सामना किया, उसे उसे पीछे धकेल दिया था। ग्यारह सौ पंचानवे में उसने कुतुबुद्दीन ऐबक को पराजित कर उसे अजमेर तक ढकेल दिया था, परंतु ग्यारह सौ उन्यासी में वह ऐबक से पराजित हो गया और आप देखेंगे बारह सौ एक में भीम द्वितीय पुनः अनहिलवाड़ पर अधिकार करने में कामयाब रहा, परंतु इसने इस, उसकी स्थिति कमजोर हो गई। यह वंश का अंतिम शासक था और उसके एक मंत्री लवण प्रसाद ने गुजरात में बघेल वंश की स्थापना की थी। बघेल वंश के शासक रायकर्ण बघेल के समय अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण करके गुजरात में को सल्तनत का अंग बना लिया था, दिल्ली सल्तनत। फिर आप देखेंगे बंगाल का सेन वंश, इनसे भी क्वेश्चन आते रहते हैं। पाल वंश के विघटन के पश्चात आप देखेंगे बंगाल में सेन वंश की स्थापना हुई और सेन वंश के लेखों के अनुसार अनुसार वे चंदवंशी क्षत्रिय थे। उनका आदि पुरुष वीरसेन था और इस वंश के लोग मूलतः कर्नाट पश्चिम आंध्र में के निवासी थे और बाद में बंगाल आकर बसे थे। सेन पाल शासकों के अधीन राजकीय सेवा में कार्य कार्यरत रहे हैं और इस वंश की स्थापना सामंत सेन ने की थी। किसने? सामंत सेन ने। विजय सेन, इसके पश्चिम बंगाल में विजयपुर नगर की नींव डाली और पूर्व में बंगाल में विक्रमपुर संभवतः इस वंश की दूसरी राजधानी थी। कवि धोई द्वारा रचित देवपाड़ा प्रशस्ति लेख में विजय सेन की विजयों का उल्लेख मिलता है।
और उल्लेख करते हुए कहता है कि उसने नत नत एवं बी नेपाल और मिथिला को पराजित किया था। फिर आप बल्लाल सेन आता है, ग्यारह सौ अंठावन से लेकर ग्यारह सौ अठहत्तर तक रहता है। विजय सेन की मृत्यु के बाद बंगाल का शासक बल्लाल सेन बनता है और इसे बंगाल में जाति प्रथा तथा कुलीन प्रथा को संगठित करने का श्रेय जाता है। बल्लाल देव कुलीन वाद के नाम से प्रसिद्ध सामाजिक आंदोलन का प्रचलन करता भी था। इसने दान सागर, अद्भुत सागर, अपूर्ण ग्रंथ की रचना की। इसने गौड़ेश्वर और निशंकर निशंक शंकर की उपाधि भी धारण की थी। लक्ष्मण सेन की अगर हम बात करें तो बल्लाल सेन का पुत्र एवं उत्तराधिकारी था। इसने बंगाल की प्राचीन राजधानी गौड़ के निकट ही एक अन्य राजधानी लक्ष्मणवती लखनौती की स्थापना की थी। बारह सौ दो में आप देखेंगे मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी ने उसकी राजधानी लखनौती पर आक्रमण करके उस पर अधिकार कर लिया था। उसके पिता की अधूरी ग्रंथ अद्भुत सागर को पूरा इसने किया था। उसके द्वारा विरचित कुछ कविताएँ उसके दरबारी कवि श्रीधर दास की सदुक्ति सदुक्ति कर्णामृत में प्राप्त होती हैं। इसके दरबार में गीत गोविंद के लेखक जयदेव, पवनदूत के लेखक धोई, ब्राह्मण सर्वस्व के रचयिता हलायुध आदि निवास करते थे। हलायुध इसका प्रधान न्यायाधीश और तथा मुख्यमंत्री भी था। लक्ष्मण सेन ने गहड़वाल शासक जयचंद को पराजित किया था। लेखों में उसे परम भागवत की उपाधि भी प्रदान की गई है। फिर आप देखें कलचुरी वंश आते हैं त्रिपुरी वाले, और कलचुरी वंश की स्थापना कोक्कल प्रथम ने की थी। यह 845 ईस्वी में गद्दी पर बैठा था। इसकी राजधानी त्रिपुरी थी और कलचुरियों की एक शाखा गोरखपुर में भी स्थापित हुई थी। और कुक्कल प्रथम के पश्चात आप देखेंगे कि शंकरगढ़ तथा युवराज प्रथम प्रमुख शासक हुए इसके। क्या हुए? शासक हुए। तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए, छोटी छोटी बातें हैं लेकिन मोटी मोटी बातें। युवराज प्रथम यही एक विजेता था, इसने जिसने बंगाल इसने बंगाल के पाल और कलिंग के गंग शासकों को पराजित किया था, परंतु चंदेल शासक यशोवर्मन से ये पराजित हो गया था। और बिलहारी अभिलेख के अनुसार उसने कर्नाट तथा लाट के क्षेत्र में विजय किए। राजशेखर के ग्रंथ विदसाल भंजिका में युवराज को उज्जैनी भुजंग कहा गया। इसके पश्चात आप देखेंगे लक्ष्मण राज, युवराज द्वितीय, कुक्कल द्वितीय शासक हुए। गंगे देव आप देखेंगे 1019 से लेकर 1041 तक शासक रहा। इसने महाराजाधिराज, परमेश्वर तथा महामंडलेश्वर जैसी उपाधियां भी ली थी, ग्रहण की थी। खैरा खेल के अनुसार इसने विक्रमादित्य की भी उपाधि धारण की थी। अपने पूर्वजों की भांति यह शैव धर्म धर्म अनुयायी था, शैव धर्म को मानता था। कर्णदेव आता है 1041 से 1070। इसने गुजरात के शासक भीम साथ के भीम के साथ मिलकर मालवा के परमार भोज को पराजित किया था। इसने कलिंग विजय की थी और इस उपलक्ष्य में त्रिकलिंगाधिपति की उपाधि भी धारण की थी। यह भी शैव मतानुयायी था। इसने बनारस में कर्ण मेरू नामक शैव मंदिर की भी बनवाया था। तेरहवीं सदी में इस वंश के अंतिम शासक विजय सिंह को पराजित करके चंदेल शासक त्रिलोक वर्मन ने इस क्षेत्र को जीत लिया था। फिर आप देखेंगे शाही वंश आते हैं, राजधानी इनकी उदभांडेपुर, भांडपुर थी। और काबुल घाटी तथा गंधार प्रदेश में स्थापित तुर्की शाही वंश के शासक लगतुमान को उसके ब्राह्मण मंत्री कल्लन ने गद्दी से हटाकर नबी शताब्दी में उत्तरार्ध में हिंदू शाही वंश की स्थापना की। जयपाल इस वंश का महत्वपूर्ण शासक था और उन्नीस सौ देखिए आप फिर देख लीजिए, ये आप देखेंगे छियासी से सतासी में जयपाल ने अपने गजनी पर आक्रमण किया था और उसे पराजित होकर अपमानजनक संधि करनी पड़ी थी। नौ सौ अंठानवे में सुबुक्तगीन का पुत्र महमूद गजनवी गजनी गजनी का और शासक बना। 101 में महमूद गजनवी ने जयपाल को हराया। इस अपमान के कारण जयपाल ने अग्नि में कूदकर आत्महत्या कर ली। महमूद गजनी गजनवी ने जयपाल के पुत्र के पुत्र आनंदपाल को भी दो बार पराजित किया था। इस पराजय के कारण राजनीतिक एकता का अभाव था। फिर उत्तरी पश्चिमी भाग में यह भारत का पहला महत्वपूर्ण हिंदू राज्य था। इसकी राजधानी उद्भांडपुर थी और वह राज्य मुस्लिम आक्रमण का प्रथम शिकार हुआ। कश्मीर के राजवंश। कश्मीर के हिंदू राज्य की जानकारी का प्रमुख स्रोत कल्हण की राजतरंगिणी है। ये वन डे एग्जाम का फेवरेट क्वेश्चन है। पूछ लेता है कि राजतरंगिणी किसकी कृति है? कल्हण की। कल्हण जाति का ब्राह्मण था और राजतरंगिणी की रचना उसने लोहार वंशीय शासक जयसिंह के काल में की, पूर्ण की थी। इसकी रचना महाभारत की शैली के आधार पर की गई है। कश्मीर के प्रमुख वंश में आप देखेंगे कारकोट वंश, उल पल वंश और लोहार वंश था। कारकोट वंश की बात करें तो सातवीं शताब्दी में दुर्लभ वर्धन नामक व्यक्ति ने इस वंश की स्थापना की थी। किसकी? कारकोट। इसमें आप देखेंगे ललित, ललितादित्य मुक्ति, मुक्तापीठ, ये आप देखेंगे इसका समय रहा 724 से 760 ईस्वी तक। और इस वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक था। यह एक साम्राज्यवादी शासक था। और 733 में आप देखेंगे उसने चीनी शासक के दरबार शासक के दरबार में एक दूत मंडल भेजा था। इसने तिब्बतियों, कंबोजों, तुर्कों आदि को पराजित भी किया था। इसकी विजय ने कश्मीर राज्य को गुप्तों के बाद भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली राज्य बना दिया था। विजेता के साथ यह एक महान निर्माता भी था। इसने कश्मीर में सूर्य के प्रसिद्ध मार्तंड मंदिर भी बनवाया था। यह कश्मीर में परिहासपुर नगर भी बसाया था। इसकी मृत्यु के बाद कारकोट वंश की अवनति प्रारंभ हो गई। फिर आप देखेंगे जयापीठ विनयादित्य, ये 770 से 810 ईस्वी तक रहता है। यह विद्वानों को बड़ा सम्मान करता था और उसकी भाषा में क्षीर भट्ट, उसकी सभा में क्षीर भट्ट आप देखेंगे, उदभट्ट, दामोदर गुप्त आदि विद्वान भी रहते थे। इसने साहित्य और कला को विशेष प्रोत्साहन दिया। यह कारकोट वंश का अंतिम शासक था। ठीक है, फिर आप देखेंगे उत्पल वंश आता है। इस वंश की स्थापना अवंती वर्मन ने की थी और अवंती वर्मन रहता है 855 से लेकर आठ सौ तिरासी तक। यह एक लोकोपकारी शासक था। इसने कृषि की उन्नति के लिए नहरों का निर्माण करवाया। अनेक नगरों जिसमें अवंतीपुर और प्रसिद्ध अवंतीपुर प्रसिद्ध है और इसका निर्माण इसी ने करवाया था। साहित्य और कला को भी प्रोत्साहित किया था इसने। इसने अपने योग मंत्री सुवे के साथ शासन किया। फिर आप देखेंगे इसमें शंकर वर्मा आता है, ये आठ सौ पचासी से लेकर नौ सौ ईस्वी तक रहता है। अवंती वर्मन की मृत्यु के उपरांत गृह युद्ध में विजयी होकर शंकर वर्धन शंकर वर्मन ने सत्ता संभाली। लगातार युद्ध करने के कारण धन की कमी के चलते उसने जनता पर कई प्रकार के कर लगाए, टैक्स लगाए, जिससे जनता की आर्थिक स्थिति खराब हो गई। और अपना खजाना भरने के लिए इसने मंदिरों की संपत्ति लूटी तथा राज द्वारा विद्या को दिए जाने वाले संरक्षण में भी कटौती की। इन कार्यों से यह अत्यंत अलोकप्रिय हो गया और उसे क्रूर तथा अत्याचारी शासक कहा जाने लगा। क्षेमेंद्र गुप्त, ये आप देखेंगे यह 950 ईस्वी में गद्दी पर बैठा। इसका विवाह लोहार वंश की राजकुमारी दिद्या से हुआ था। क्षेमेंद्र गुप्त के बाद कश्मीर की सत्ता व्यवहारिक रूप से रानी दिद्या के हाथों में गई और 50 वर्षों तक रही। वही एक महत्वाकांक्षी शासिका थी। इसकी दिद्दा गणना कश्मीर एवं भारतीय इतिहास की प्रसिद्ध महिला शासकों में की जाती है। इसका नाम सिक्कों पर भी अभिलेखित किया गया। तो आप सोचिए उस समय भी महिलाएँ राजा का काम करती थी, शासक होती थी। फिर लोहार वंश आता है और इस वंश का संस्थापक संग्राम था, संग्राम राज। ये 1003 से लेकर 1028 तक रहता है। संग्राम राज ने अपने मंत्री तुंग को भटिंडा के शाही शासक त्रिलोचन पाल की ओर से महमूद गजनवी से गजनवी से लड़ने के लिए भेजा था। और इसमें एक हर्ष, लोहार वंश के राजाओं के में महत्वपूर्ण था हर्ष। वह स्वयं विद्वान कवि और कई भाषाओं विद्याओं का ज्ञाता था। कई क्षेत्रों में महारस हासिल किए हुआ था। कलहण इसका आश्रित कवि था और हर्ष में सद्गुणों और दुर्गुणों का विचित्र संमिश्रण था। अपनी विद्वा विद्वता के कारण यह दूसरे राज्यों में भी लोकप्रिय था, परंतु एक शासक के रूप में वो क्रूर अत्याचारी था। कलहण उसके अत्याचारों का वर्णन भी करता है। कौन? कलहण, राजतरंगिणी वाला कलहण। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे कि आपका हर्ष को कश्मीर का नीरो भी कहते हैं, नीरो कश्मीर का। और वह सामाजिक सुधारों और फैशन की नवीन मानदंडों का संस्थापक था। इसने भी अपना खजाना खाली होने पर मंदिरों को लूटा और प्रजा पर अनेक कर लगाए। इसके समय में कश्मीर में भयंकर अकाल पड़ा, फिर भी इसने दमनपूर्ण पूर्ण कार्यों को वापस नहीं लिया था और इसके कार्यों से तंग आकर उच्चल और सुसल नामक भाइयों ने विद्रोह कर दिया था और यह ग्यारह सौ एक में मारा गया था। फिर जय सिंह, यह इस वंश का अंतिम शासक था। कल्याण की राजतरंगिणी का विवरण जयसिंह के शासन के साथ ही समाप्त हो जाता है। इस काल में कश्मीर अपने विशिष्ट शैव धर्म व दर्शन के लिए प्रसिद्ध था। फिर आप देखेंगे पाल प्रतिहार राष्ट्रकूट वंश आते हैं।
आठवीं शताब्दी के मध्य अशांति एवं अव्यवस्था से उबरकर बंगाल के नागरिकों ने गोपाल नामक एक सुयोग्य सेना नायक को अपना राजा बनाया। नेपाल गोपाल ने ही बंगाल में पाल वंश की नींव डाली और खलीमपुर अभिलेख में इस समय की अराजक स्थिति को मत्स्य न्याय कहा गया और गोपाल ने इस अराजक स्थिति को संभाला और एक सुसंगठित शासन शासन दिया। और गोपाल के पश्चात आप देखेंगे उसका पुत्र धर्मपाल वंश का राजा बना और उसने बंगाल को उत्तरी भारत के प्रमुख राज्यों की श्रेणी में स्थापित कर लिया था। ग्यारहवीं सदी में गुजरात कवि सो सोड डल ने धर्मपाल को उत्तरापथ स्वामी की उपाधि से संबोधित किया था। धर्मपाल एक उत्साही बुद्ध था तथा उसके लेखों में उसे परम सौगात कहा गया। उसने विक्रमा विक्रमशिला और सोमपुरी में प्रसिद्ध विहारों की स्थापना की थी। उसकी राज्यसभा में बौद्ध लेखक हरिभद्र निवास करता था। धर्मपाल प्रतिहार शासक वत्सराज तथा राष्ट्रकूट शासक ध्रुव से पराजित हुआ था। धर्मपाल ने कन्नौज पर अधिकार कर एक शानदार दरबार का आयोजन किया था, जिसमें पंजाब, पूर्वी राजस्थान आदि के अधीनस्थ राजा उपस्थित थे। धर्मपाल के बाद आप देखेंगे उसका पुत्र देवपाल हुआ। ये 810 से लेकर 850 तक शासन बन बना रहा और जो अपने पिता के समान ही साम्राज्यवादी शासक था। इस वंश उसे इस वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक माना जाता है और बादल अभिलेख में इसकी विजयों का वर्णन है। अरबी यात्री सुलेमान ने इसे प्रतिहार राष्ट्रकूट शासकों से अधिक शक्तिशाली बताया और इसने जावा के शैलेंद्र वंशीय शासक बालपुत्र देव द्वारा बनाए गए बौद्ध विहार के अनुरक्षण हेतु पांच गांव अनुदान में प्रदान किए थे। यह भी बौद्ध मतानुयायी था, बौद्ध धर्म को। कुछ विद्वानों के अनुसार उसने ओदंतपुरी के प्रसिद्ध बौद्ध मठ का निर्माण करवाया था। फिर आप देखेंगे देवपाल के उत्तराधिकारी विग्रहपाल हुआ। ये 850 से लेकर आठ सौ चौवन तक रहता है। ये अपने पुत्र नारायण पाल को सत्ता सौंपकर स्वयं संन्यास ले लिया था इसने। नारायण पाल ने शिव के सम्मान में एक हजार मंदिरों का निर्माण करवाया था। फिर महीपाल आता है प्रथम, और आप देखेंगे कि ये 988 से 1038 तक रहता है। पाल वंश की शक्ति एक प्रतिष्ठा पुनर्जीवित करके अपनी योग्यता प्रमाणित की इसने। इस बाल इसे पाल वंश का दूसरा संस्थापक माना जाता है। महीपाल के समय ही राजेंद्र चोल ने बंगाल पर आक्रमण किया और इसे पराजित किया। महीपाल ने बौद्ध भिक्षु अतिश के नेतृत्व में तिब्बत में एक धर्म प्रचार मंडल भेजा था। दायभाग के रचयिता जीमूत वाहन को पाल शासकों ने ही संरक्षण प्रदान किया था। महीपाल की मृत्यु के बाद पाल वंश की अवनति प्रारंभ हुई, यानी कि गिरना प्रारंभ हुआ, इनका पतन होना प्रारंभ हुआ। तारानाथ ने संध्या कर नदी द्वारा रचित रामपाल चरित के नायक रामपाल दस सौ ये सतहत्तर से ग्यारह सौ बीस को इस वंश का अंतिम शासक माना।
और रामपाल के शासन में ही केवर्तों का विद्रोह हुआ। रामपाल चरित से मालूम चलता है। पाल शासकों के समय आप देखेंगे शांति रक्षित और दीपांकर नामक बौद्ध विद्वानों ने तिब्बत की यात्रा की और कालांतर में धर्म स्वामी नामक विद्वान तिब्बत से भारत आया था। फिर आप देखिए आपका आता है प्रतिहार वंश। अग्निकुल के राजपूतों में सर्वाधिक प्रसिद्ध था प्रतिहार वंश। कौन? प्रतिहार वंश, जो गुर्जरी शाखा से संबंधित होने के कारण इतिहास में गुर्जर प्रतिहार कहा जाता है। इसे क्या कहते हैं? गुर्जर प्रतिहार। और आप देखेंगे पुलकेशिन द्वितीय के ऐहोल अभिलेख में गुर्जर जाति का उल्लेख सर्वप्रथम मिला और इस राजवंश का संस्थापक हरिश्चंद्र नामक राजा को माना जाता है। किसे? हरिश्चंद्र राजा। और इस किंतु वंश का वास्तविक प्रथम महत्वपूर्ण शासक था बाणभट्ट प्रथम। वत्सराज के समय से ही कन्नौज के लिए त्रिपक्षीय संघर्ष शुरू हुआ और बाणभट्ट प्रथम 730 से लेकर 756 ईस्वी ने अरबों से लोहा लिया और ग्वालियर प्रशस्ति में उसे मलेच्छों का नाशक बताया गया। इस वंश का चौथा शासक वत्सराज ये 780 से लेकर 805 ईस्वी तक शक्तिशाली शासक रहा, जिसे प्रतिहार वंश का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। उसने पाल शासक धर्मपाल को पराजित किया, किंतु राष्ट्रकूट शासक ध्रुव से पराजित हो गया था ये। तो एक दूसरे से पराजित होते रहे। यही तो है कि आप लोगों को बड़ी परेशानी होती है। आप लोग देखते होंगे कि ये पराजित हो रहा है, वो पराजित हो रहा है, ये इससे पराजित हो रहा है, समझ रहे हैं। फिर आप देखेंगे वत्सराज के पुत्र बाणभट्ट द्वितीय ये 800 से लेकर 833 ने कन्नौज पर अधिकार करके उसे प्रतिहार साम्राज्य की राजधानी बनाया। यह राष्ट्रकूट यह राष्ट्रकूट राजा गोविंद तृतीय से पराजित हुआ और मिहिर भोज प्रथम 836 से 885 इस वंश का सबसे महत्वपूर्ण शासक था। यह वैष्णव था और इसने आदि वराह तथा प्रभास जैसी उपाधियां धारण की थी। यह अरब यात्री सुलेमान इसके शासनकाल में भारत आया था और मिहिर भोज के पश्चात आप देखेंगे इसका उसका पुत्र महेंद्रपाल प्रथम, इसका समय रहता है 805 से लेकर 910 तक और इसने परम भट्टा भट्टारक महाराजाधिराज परमेश्वर उपाधियां धारण की थी। राजशेखर इसकी राजभाषा के प्रसिद्ध विद्वान थे, जिन्होंने कर्पूर मंजरी, काव्य मीमांसा, विद्यसाल भंजिका, हरविलास जैसी प्रसिद्ध रचनाओं की रचना की थी। फिर आप देखेंगे महीपाल होता है ये 912 से लेकर 913 तक के समय बगदाद निवासी अल मसूदी 915 से 16 गुजरात आया और इसने गुर्जर प्रतिहार को अल गुजर और राजा तथा राजा को बोरा कहकर पुकारा। राजशेखर उसे आर्यावर्त का महाराजाधिराज कहता है। महिपाल के बाद महेंद्रपाल द्वितीय और देवपाल विनायकपाल द्वितीय, महिपाल द्वितीय तथा विजयापाल जैसे कमजोर शासक हुए। प्रतिहारों के सामंतों ने राज्य के कमजोर होने पर स्वतंत्र राज्य स्थापित किए। 1018 में महमूद गजनवी ने गुर्जर शासक राज्यपाल को हराकर अपने अधीन कर लिया था और राज्यपाल का पुत्र त्रिलोचन पाल भी दस में गजनवी ने से पराजित हुआ था और इसके उपरांत प्रतिहारों का अंत हो गया। होएनसांग ने गुर्जर राज्य को पश्चिमी भारत का दूसरा सबसे बड़ा राज्य कहा। गुर्जर प्रतिहारों ने विदेशियों के आक्रमण के समय भारत की द्वारपाल की भूमिका निभाई। इस वंश का अंतिम शासक यशपाल हुआ है। ये 1036 की बात है। फिर आप देखिए राष्ट्रकूट आ जाते हैं और दक्षिण में राष्ट्रकूटों का शासनकाल शासनकाल पाल और प्रतिहारों वंश के शासन के समकालीन ही था। इनके अगले अभिलेखों में इनका मूल निवास स्थान लट लटलूट आधुनिक लाटूर जिला बीदर माना जाता है, ठीक है। और किंतु बाद में आप देखेंगे एलिचपुर में इस वंश का राज वंश का राज्य स्थापित हुआ। राष्ट्रकूट बादामी के चालुक्य के सामंत थे, उन्हीं के समय की बात है ये। फिर आप देखेंगे तो इनमें राष्ट्रकूट का साम्राज्य, राष्ट्रकूट साम्राज्य का संस्थापक दंती तुर्ग या फिर दंती वर्मन था और जिसने आठवीं शताब्दी के मध्य में सात सौ बावन में चालुक्य शासक कीर्ति वर्मन को पराजित कर स्वतंत्र राज्य की स्थापना की थी। उसने मान्यखेत को अपनी राजधानी बनाया था और दंती दुर्ग में उज्जैनी में हिरण्यगर्भ महादान यज्ञ किया था, जिसमें प्रतिहार राजाओं ने राजा ने द्वारपाल का काम किया था। और इसके बाद कृष्ण प्रथम चाचा इसका सात सौ छप्पन में शासक बना और जिसने बादामी के चालुक्य के अस्तित्व को पूर्णतः समाप्त कर दिया। और कृष्ण प्रथम ने एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर, गुहा मंदिर का निर्माण करवाया था। ये कई बार पूछ लिया है, जो कैलाश का प्रसिद्ध मंदिर है ना जो एलोरा में, इसका किसने निर्माण करवाया था? कृष्ण प्रथम ने। गोविंद गोविंद तृतीय के बाद उसका पुत्र ध्रुव धारा वर्ष सात सौ अस्सी में शासक बनता हुआ दक्षिण का प्रथम ध्रुव राष्ट्रकूट शासक था, जिसने उत्तर भारत के अधिपत्य हेतु चलाए गए त्रिसत्तात्मक संघर्ष में हस्तक्षेप किया था। और ध्रुव के पश्चात गोविंद तृतीय ये सात सौ तिरानवे से आठ सौ चौदह तक रहता है और इसने पल्लव, पांडव, केरल तथा गंग राजाओं द्वारा बनाए गए संघ को ध्वस्त किया था। इसने प्रतिहार शासक से मालवा जीतकर उसे अपनी एक राज एक अधिकारी अधिकारी परमार वंश के उपेंद्र को सुपुर्द कर दिया था, सौंप दिया था इसे। गोविंद के उत्तराधिकारी अमोघ वर्ष 814 से 876 हुआ। उसने कविराज मार्ग नमक कन्नड़ के एक ग्रंथ की रचना की थी। उसकी सभा में आदि पुराण के लेखक जिनसेन, गणित सागर संग्रह के लेखक महावीराचार्य और स्वयंभू प्रमुख थे। यह जैन मत का पोषक था तथा अन्य धर्मों का भी आदर करता था। इसने मान्यखेत नामक एक नया नगर बसाया था और अपनी राजधानी वहां ले गया। वह महालक्ष्मी का अनन्य भक्त भी था। संजन ताम्रपत्र के अनुसार इसने देवी को अपने बाएं हाथ की उंगली चढ़ा दी थी और उसकी तुलना शिव दधीची जैसे पौराणिक व्यक्तियों से की जाती है। संभवतः प्रतिहारों के सर्वश्रेष्ठ शासक इंद्र तृतीय ये 915 से 927 तक रहता है और कृष्ण तृतीय थे। इंद्र तृतीय के समय अरबी यात्री अल मसूदी भारत आया था और कृष्ण तृतीय ने अकाल वर्ष की उपाधि धारण की और उसने कांची युम कांची युम तन तैंजय तैंजय जय जमयकुंड की उपाधि धारण की थी। किसकी? कांची युम तैनजम मयकुंड की। और कृष्ण तृतीय ने चोल राजा परांतक प्रथम को पराजित किया था। रामेश्वर में एक विजय स्तंभ और मंदिर भी बनवाया था, कृष्णेश्वर गंड मार्तंडादित्य मंदिर। और इसकी उसकी राज्यसभा में कन्नड़ कवि पौन रा इसकी रचना शांति पुराण रहता था, शांति पुराण की रचना की थी इन्होंने। कृष्ण तृतीय की मृत्यु के पश्चात परमारों ने गृह युद्ध का फायदा उठाते हुए स्वतंत्रता की घोषणा कर दी। उन्नीस सौ नौ सौ चौहत्तर से पचहत्तर में चालुक्य राजा तेलप द्वितीय ने राष्ट्रकूट वंश के अंतिम शासक करक द्वितीय को पराजित कर राष्ट्रकूट राज्य पर अधिकार कर लिया और कल्याणी के चालुक्य वंश की स्थापना की। ये त्रिपक्षीय संघर्ष या त्रिदलीय संघर्ष, इससे क्वेश्चंस कई बार पूछ लिया है। यह संघर्ष हर्ष के शासन के बाद रिक्त हुए कन्नौज पर नियंत्रण स्थापना के लिए हुआ था। इसमें आप देखें गुजरात राज एवं राजपूताना के गुर्जर प्रतिहार, बंगाल के पाल और दक्षिण में दक्कन के राष्ट्रकूट शासकों ने हिस्सा लिया था। तीन तरफ से शासक आप समझ रहे हैं, तीन लोगों के बीच हो रहा है, तीन वंशों के। इसमें एक तो आपका गुजरात एवं राजपूत ताना के गुर्जर प्रतिहार वंश थे, बंगाल के पाल थे और दक्षिण में दक्कन के राष्ट्रकूट शासक थे। और इसलिए इसे त्रिपक्षीय संघर्ष कहा जाता है। इस संघर्ष में अंतिम सफलता गुर्जर प्रतिहारों को प्राप्त हुई थी। यह संघर्ष कई चरणों में पूरा हुआ था। इस संघर्ष की शुरुआत प्रतिहार शासक वत्सराज ने की थी और उसने पाल शासक धर्मपाल को पराजित किया। तभी राष्ट्रकूट शासक ध्रुव ने हस्तक्षेप किया और प्रतिहार शासक वत्सराज को पराजित कर राजस्थान के मरुस्थल में खदेड़ दिया था। किंतु ध्रुव की विजय भी अस्थायी सिद्ध हुई। कैसी? अस्थायी, कुछ ही समय के लिए। और क्योंकि तभी राष्ट्रकूट दरबार में उत्तराधिकारी का प्रश्न उपस्थित हो गया और ध्रुव दक्षिण लौट आया। द्वितीय चरण में आप देखेंगे कि पाल और प्रतिहारों के बीच संघर्ष हुआ और राष्ट्रकूट इससे बाहर ही रहे। माना जाता है कि इस समय कन्नौज पर आयुध वंश के दो भाई चक्रायुध और इंद्रायुध ने ग, में गद्दी के लिए संघर्ष चल रहा था। धर्मपाल ने चक्रायुध का साथ दिया और कन्नौज पर अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया। और उसी समय धर्मपाल ने उत्तर भारत के शासकों की सभा बुलाई और अपने को उत्तरा उत्तरापथ स्वामी करार दिया। तृतीय चरण में आप देखेंगे प्रतिहार शासक बाणभट्ट द्वितीय ने कन्नौज से चकायुध चक्रायुध को खदेड़ने में कामयाब हुआ। उसने धर्मपाल को पराजित किया, किंतु उसकी विजय स्थायी ना रही सकी, क्योंकि तभी राष्ट्रकूट शासक गोविंद तृतीय ने उत्तरी भारत का अभियान किया और बाणभट्ट द्वितीय को पराजित किया। चौथा चरण इसमें होगा गोविंद तृतीय राष्ट्रकूट ने उत्तर भारत में अपना दबाव बनाए रखा। उसने प्रतिहारों से मालवा का क्षेत्र छीन लिया और उपेंद्र नामक व्यक्ति को नियुक्त किया यहाँ। और पंचम चरण में आप देखेंगे राष्ट्रकूट अलग रहे क्योंकि उत्तराधिकारी की समस्या से निपटने के लिए गोविंद तृतीय को दक्षिण लौटना पड़ा और इस काल में प्रतिहार शासक रामभद्र एक कमजोर व्यक्ति था। और दूसरी तरफ आप देखेंगे पाल वंश को धर्मपाल एवं देवपाल जैसे शासकों की सेवा प्राप्त हुई और अतः पाल वंश का वर्चस्व स्थापित हुआ। छठे चरण में भी राष्ट्रकूट शासक अलग रहे क्योंकि अमोघ वर्ष यज्ञपि शासक बन चुका था, किंतु उसके विरुद्ध चुनौती अभी भी विद्यमान थी। और इस चरण में प्रतिहारों का वर्चस्व स्थापित हुआ क्योंकि प्रतिहार वंश को मिहिर भोज और महेंद्रपाल जैसे शासकों की सेवा प्राप्त हुई। दूसरी तरफ पाल वंश में विग्रहपाल एवं नारायण पाल जैसे कमजोर शासक हुए। त्रिपक्षीय संघर्ष में आप देखेंगे 200 वर्षों तक चला और जिसमें कन्नौज पर अंतिम रूप से प्रतिहार शासकों का अधिकार स्थापित हुआ। पूर्व मध्यकालीन राज्य राजतंत्रीय व्यवस्था, इसमें आप देखेंगे पूर्व मध्यकाल में अनेक छोटे छोटे राज्य स्थापित हुए। इस काल में राजनीतिक दृष्टि से अनेक परिवर्तन हुए। इस काल में भिन्न भिन्न राजवंशों ने अलग अलग शासन व्यवस्था की स्थापना की। इस काल में उत्तर भारत में सामंतवाद का पूर्ण विकास हुआ और सामंत के हाथों जागीर का शासन चलाया जाता था, जो प्रायः राजा के कुल से ही संबंधित होता था। और इस काल में ही अगर आप देखें, इस काल में राजतंत्रीय व्यवस्था में सामंती तत्वों का बोलबाला था और यह एक छोटे से क्षेत्र पर पूर्ण नियंत्रण से शासन करते थे और इन्होंने सहा महामंडलेश्वर, मांडलिक, महासामंत आदि बड़ी बड़ी उपाधियां ग्रहण की। शासक भी सामंतों के माध्यम से प्रजा का शासन चलाता था। सामंतों के पास अपने न्यायालय और मंत्री परिषद होती थी। ये लोग स्वयं को सामंत सम्राट भी कहते थे और इनका मुख्य कार्य राजा को समय समय पर दरबार में उपस्थित होकर भेंट, उपहार आदि प्रदान करना था। सामंतों की अपनी सेना भी होती थी, जिसका समय पड़ने पर राजा की सहायता के लिए भेजा जाता था। और इस प्रकार पूर्व मध्यकाल में राज्य की वास्तविक शक्ति सामंतों के हाथ में थी और ये सामंत जनता पर अनेक कर लगाकर अपना राजकोष भरते थे। जनता इस समय करों के भारी भार में से दबी थी। और प्राचीन इतिहास के अन्य राजवंशों की भांति राजा की सत, राजा ही सत्ता का सर्वोच्च केंद्र था। इस समय भी वह शासन का प्रधान और न्याय का प्रधान, न्याय प्रधान था तथा और आप देखेंगे कि सेना का प्रधान भी होता था राजा ही। राजा द्वारा अनेक उपाधियां धारण की जाती थी, जैसे परम भट्टा भट्टारक, महाराजाधिराज आदि। इस काल में राजत्व का देवीकरण करने की प्रवृत्ति प्रबल हुई, जिसे प्रजा में उसके प्रति श्रद्धा बनी रही। प्रजा का कल्याण राजा का परम कर्तव्य था, परंतु व्यवहार में प्रजा सामंती शासन की शिकार रही। राजा द्वारा प्रशासन में अपने सगे संबंधियों को ही नियुक्त किया गया जाता था, उन्हें उच्च पद प्रदान किए जाते थे। मंत्री परिषद की चर्चा मिलती है, लेकिन उसका महत्व बहुत कम था। इस काल में मंत्रियों का स्थान एक नियमित नौकरशाही ने ले लिया था। कायस्थ नामक अधिकारी का उल्लेख मिलता है, जो हिसाब किताब और लेखे जोखे से संबंधित था।
इस काल में आय का प्रमुख स्रोत भूमि कर था, भूमि टैक्स, समझ रहे? अनेक प्रकार के कर जनता से वसूले जाते थे। भूमि कर तीन से लेकर बारह विभाग तक था। शिल्प कला तथा सैनियों की भी चर्चा मिलती है इस समय, लेकिन वाणिज्य व्यापार में कमी के चलते उनका महत्व घट गया था। अनेक सामंतों द्वारा चुंगी कर वसूल करने और केंद्रीय सशक्त सत्ता के अभाव में व्यापार का ह्रास हुआ। इस काल में दूसरे राज्य से लूट भी लूट भी आय का प्रमुख साधन था। बगल वाले राज्य को लूट लीजिए, वो भी आपका आय का ही स्रोत माना जाएगा। स्थानीय स्थान पर ग्राम पंचायतों का अस्तित्व बना रहा और इनका कार्य राजस्व वसूल करना, ग्राम के लोगों का कल्याण करना था, परंतु इनकी इनकी शक्ति प्रतिष्ठा में कमी हुई। हालाँकि दक्षिण भारत में चोल काल के में ग्राम शासन एक महत्वपूर्ण अभिलक्षण था। फिर सामाजिक व्यवस्था, इस काल में सामाजिक परिवर्तन को मूलतः भारतीय उपमहाद्वीप के अर्थव्यवस्थागत परिवर्तनों ने सुनिश्चित किया। भूमि अनुदानों में बुद्धि वृद्धि, सामंतवादी उत्पादन प्रणाली, बंद अर्थव्यवस्था, कृषकों के रूप में शूद्रों का रूपांतरण, वैश्यों के स्तर में गिरावट, कायस्थ वर्ग का उदय, अनेक मिश्रित जातियां एवं नवीन जातियों का उदय इस युग की विशेषता थी। समाज चतुर्वर्ण व्यवस्था पर आधारित था। इस काल में चार वर्णों जैसे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र के अतिरिक्त समाज में अनेक जातियां, उपजातियां भी थी। मनु में अगर आप बात करें तो इकसठ वर्ण संकर जातियों की संख्या थी दी गई। इस काल में ब्राह्मण के कई गुट बन गए, वैश्यों का पतन और शूद्रों में में वृद्धि हुई। इस काल में राजपूतों को क्षत्रिय वर्ग में स्थान दिया मिला। इस काल को राजपूत काल की संज्ञा दी गई। विभिन्न वर्णों का सामाजिक पदानुक्रम पूर्ववत रहा, परंतु नवीन जातियों में प्रगुणन तत् आर्थिक परिवर्तनों विशेषता भू स्वामित्व ने निम्न वर्ग को उच्च वर्गों में शामिल कर लिया। फिर हम आप देखेंगे परंपरागत वर्ण व्यवस्था में कई परिवर्तन दृष्टिगोचर होते हैं और वर्ण व्यवस्था में गंभीर परिवर्तन बंगाल में हुआ, जहां दसवीं शताब्दी के ब्रह्मा क्षत्रियवान अभिलेख में नवीन जातियों पंडित, दीक्षित, पाठक, ठाकुर, उपाध्याय आदि का विकास हुआ। आज भी आप लोग सुनते रहते हैं। श्रीमाली, सूतकार, नामित आदि अन्य जातियां थीं। कृषकों के रूप में शूद्रों का उदय हुआ। ह्वेनसांग तथा अलवर्णी के विवरण से इस संबंध में जानकारी प्राप्त होती है। इस काल में कायस्थ जाति का उदय हुआ, जो मूलतः सामंतवादी व्यवस्था की मूल तत्व भूमि अनुदान से संबंधित थी। कालांतर में इन्होंने उच्च स्तर प्राप्त कर ब्राह्मणों को चुनौती दी। किन्हें? ब्राह्मणों को चुनौती दी। और इस काल में आप देखेंगे महिलाओं की स्थिति में क्रमशः पतन हुआ, यानी कि महिलाओं की स्थिति में गिरावट देखा गया और उनकी विवाह की आयु कम, शिक्षा में सीमित अधिकार, संपत्ति के अधिकार, अधिकारों का अभाव, पुनर्विवाह निषेध, पुनर्विवाह नहीं कर सकती थी, सती प्रथा, फिर पर्दा प्रथा आदि उनकी दुर्दशा को दर्शाते हैं। और यद्यपि उच्च कुल की महिलाओं की स्थिति कुछ सीमा तक सही थी, महिला दासियों का भी उल्लेख मिलता है। इस काल में कई अस्पृश्य जातियों, चंडालों आदि का उदय भी हुआ, जिन्हें पांचवें वर्ण के रूप में माना गया।
और स्मृतियों में चंडालों के अतिरिक्त रजक, चर्मकार, जट, केवर्त, धीवर आदि को भी अस्पृश्य जातियों में रखा गया। भूमि अनुदान के कारण कृषि प्रसार से दासों की संख्या में वृद्धि हुई। कौटिल्य द्वारा सात, नारद ने पंद्रह प्रकार के दासों का वर्णन किया। दासों का आयात निर्यात भी होता था। महिला दासियों की संख्या में भी वृद्धि हुई। तो इन्हें भी याद रखिएगा, इनसे भी क्या होगा, क्वेश्चंस पूछ लेता है अर्थव्यवस्था। क्या अर्थव्यवस्था। अब अर्थव्यवस्था की बात कर लेते हैं। किसकी? अर्थव्यवस्था की। अर्थव्यवस्था का प्रमुख आधार कृषि ही रहा, खेती किसानी रहा। कृषि संगठन और अर्थव्यवस्था बहुत जटिल थी इस समय। भूमि अनुदानों के कारण कारण भूपति, बिचौलियों और सामंतों का कृषक क्षेत्र में वर्चस्व हुआ। जबरन मजदूरी, कृषि दास प्रथा स्थापित हुई। कृषि विकास के लिए बीज, खाद, सिंचाई आदि राजकीय प्रयासों का उल्लेख स्मृति ग्रंथों में मिलता है। कृषकों पर अनेक प्रकार के कर लगाए जाते थे, जिसमें हिरण, बलि, भाग, भोग, उद, उदक भाग प्रमुख थे। ये टैक्स थे खेती पर। भूस्वामित्व के संबंध में सामूहिक व निजी भूस्वामित्व अधिकार, अधिकारों के साथ वंशानुगत अधिकार भी दिए गए। सिंचाई का विस्तार हुआ। मुंज सागर, भोज सागर, परमार, साहिल सागर, चंदेल, कीरत सागर आदि तालाबों का निर्माण हुआ। अनेक नदियों पर बांध बनाकर नहरें निकाली गई। कावेरी नदी पर उल्लेख मिलता है। कृषि के साथ साथ व्यापार व्यवसाय की स्थिति संतोषजनक स्थिति संतोषजनक थी। सामंती तत्वों के उदय ने व्यापार को नुकसान पहुंचाया। व्यापार स्थल और जलमार्ग दोनों से होता था। अरब, मिस्र, चीन, दक्षिण पूर्व एशिया से व्यापार होता था। इस युग में निरंतर युद्धों ने व्यापार की प्रगति में बाधा पहुंचाई। व्यापार एवं व्यवसाय में अनेक श्रेणियां संलग्न थी। सामंतवाद के उदय के कारण क्षेत्रीयता की भावना प्रबल हुई, जिससे जिससे सामाजिक गतिशीलता अवरुद्ध हुई। इस काल में साहूकारों का महत्व बढ़ गया। ऋण पर ब्याज की दर में भी वृद्धि की। जो आजकल आप लोग साहूकार देखते हैं ना, जो किसान आप देखते हैं, बहुत परेशान रहते हैं इनसे। आप देखते हैं कि ये अपनी फसल एक तरह से उधार ले लेते हैं, क्योंकि इन्हें bank तक इतनी आसानी से पहुंच नहीं होती है इनकी। फिर आपने देखा होगा उच्च बहुत ब्याज लिया जाता है किसानों से इनसे, और यही किसानों की फसल भी खरीदते हैं तो कम रेट में खरीदते हैं। बेचारे किसान मारे जाते हैं दोनों तरफ से। इस काल के आर्थिक विकास के दो चरण मिलते हैं। प्रथम चरण 550 से 950 और द्वितीय चरण 950 से 1200 तक। इस काल में गोवा, भटकल, हनोवार, मंगलौर आदि विपणन के केंद्रों केंद्र और तथा बयाना, कोरकई आदि प्रमुख उत्पादन केंद्रों का विकास हुआ। आर्थिक विकास के प्रथम चरण में व्यापार और वाणिज्य की गति धीमी हुई, परंतु द्वितीय चरण में कुछ राज्यों द्वारा प्रोत्साहन में स्थिति में से स्थिति में सुधार हुआ। धार्मिक विकास। पूर्व मध्यकाल में विभिन्न धर्मों की जानकारी समकालीन ग्रंथों से प्राप्त होती है। इस काल में ब्राह्मण धर्म को प्रतिष्ठा मिली। वैष्णव अलवारों तथा शैव नारों ने दक्षिण भारत में धर्म एवं समाज की उन्नति में योगदान दिया। हिंदू धर्म के अंतर्गत भक्ति मार्ग और अवतारवाद का व्यापक प्रचलन हुआ। बौद्ध और जैन धर्मों का अस्तित्व अस्तित्व क्या रहा, बना रहा, किंतु इनकी प्रतिष्ठा में कुछ कमी आई। हिंदू देवी देवताओं विष्णु, शिव, दुर्गा, स्कंद आदि की उपासना हेतु मंदिर और मूर्तियों का निर्माण होने लगा। शंकराचार्य ने अद्वैतवाद का प्रतिपादन कर ब्राह्मण धर्म की प्रतिष्ठा में वृद्धि की। साथ ही रामानुजाचार्य ने भी विशिष्टाद्वैतवाद का मत का प्रतिपादन किया। इसी समय दक्षिण भारत में राजराज तथा राजेंद्र चोल ने शिव मंदिरों का निर्माण करवाया। पश्चिम एवं दक्षिण भारत में जैन धर्म का प्रचार प्रसार हुआ। गुर्जर, प्रतिहार, चालुक्य, चंदेल राजाओं ने इसमें योगदान भी दिया। बौद्ध धर्म के तांत्रिक संप्रदायों वज्रयान का उदय हुआ। हिंदू दार्शनिक शंकराचार्य व कुमारिल ने बौद्ध धर्म पर कड़ा प्रहार किया और जिससे यह धर्म अत्यधिक आलोकप्रिय हो गया, कुछ ही क्षेत्रों में सिमट गया और कालांतर में यह हिंदू धर्म का ही एक अंग बन गया और बुद्ध को विष्णु का अवतार भी माना जाता है। विभिन्न राजाओं द्वारा विभिन्न भिन्न धर्मों को अपनाया गया, इसमें परिणाम स्वरूप विभिन्न धर्मों के अनेक मंदिर और मूर्तियों की स्थापना हो सकी। धर्म में स्थापत्य कला का मजबूत को मजबूत किया गया। इस जैन धर्म को प्रश्रय देने वाले शासक गुजरात के चालुक्य, इसने इसे राजधर्म बनाया था। कुमारपाल के समय में उन्नति हुई। जैन विद्वान हेमचंद के को कुमार कुमारपाल ने प्रश्रय दिया था। दिलवाड़ा आबू का मंदिर इसी के समय बना। चंदेल शासक खजुराहो में जैन तीर्थकरों के पांच मंदिरों का निर्माण। गुर्जर प्रतिहार शासक जैन धर्म को संरक्षण इन्होंने भी दिया। परमार वंश ने भी कुछ शासकों को शासकों ने प्रोत्साहन दिया था जैन धर्म को। शंकराचार्य और इन्होंने अद्वैत मत का प्रतिपादन किया था। इन्होंने ब्रह्मा को ही एकमात्र सत्ता स्वीकार किया था और तथा कहा गया है कि आत्मा और ब्रह्मा में कोई भेद नहीं है और इनको प्रच्छन्न बुद्ध भी कहा जाता है। हिंदू धर्म की भावनात्मक एकता को बनाए रखने के लिए इन्होंने भारत के चार कोनों पर चार मठों की स्थापना की थी और इन्होंने संप्रदाय का प्रतिपादन किया। साहित्य की बात कर लेते हैं और इस काल में विभिन्न क्या इस काल में विभिन्न राजाओं ने अनेक विद्वानों को प्रश्रय दिया, जिसमें अनेक महत्वपूर्ण साहित्यिक ग्रंथों का लेखन भी हुआ। और इनके बारे में याद रखिए, लेखकों से क्वेश्चंस पूछ लेता है, मैं बार बार बोल रहा हूं। ये आपके साहित्य हो गए, इनके रचनाकार हो गए, ठीक है, ये रचनाकार, ये साहित्य। ये आप देखेंगे कृत कृत कल्पतरु, ये लक्ष्मीधर इसके रचनाकार थे। फिर आप देखेंगे दस रूप धनंजय इसके लेखक थे। नव साहसांग चरित पदमगुप्त इसके लेखक थे, रचनाकार। आयुर्वेद सर्वस्व भोज परमार इसके साथ क्या थे, इसके रचनाकार। समरांगण समरांगण सूत्रधार भोज परमार ही इसके क्या थे, रचनाकार। सरस्वती कंठा भरम भरन ये आप देखेंगे भोज परमार ही थे। राज मार्तंड इसके भी आप देखेंगे भोज परमार ही थे। कुमारपाल चरित जयसिंह सूरी इसके रचनाकार थे। रामपाल चरित संध्याकर नंदी इसके क्या थे, रचनाकार। गीत गोविंद जयदेव पवनदूत पवनदूत धोई थे। ब्रह्म ब्राह्मण वर्चस हलायुध केवटों के विद्रोह का उल्लेख भी मिलता है इसमें।
राजतरंगिणी, कल्हण, दान सागर, बल्लाल सेन, अद्भुत सागर, बल्लाल सेन, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। वनडे एग्जाम के फेवरेट क्वेश्चंस रहते हैं, समझ रहे हैं आप लोग। वास्तुकला की बात करें तो इस काल में ती, इस काल में स्थापत्य की तीन शैलियों का विकास हुआ। नागर शैली, और इसका, इसका, इसका विकास हिमालय से विंध्य तक के क्षेत्र में हुआ। इस शैली के मंदिर चतुष्कोणीय होते थे। इनकी विशेषता स्वास्तिकार योजना, वक्कीय शिकारा थी। उड़ीसा की शैली को नागर शैली का सबसे शुद्ध रूप माना जाता है। फिर आप देखेंगे बेसर शैली, इसे चालुक्य शैली भी कहा जाता है। उस शैली में भी द्रविड़ स्थापत्य की भांति विमान मंडप और कहीं-कहीं खुले मंडप का नियोजन हुआ। विमान पर एक के ऊपर एक, एक के ऊपर दूसरे अलंकृत तत्वों का नियोजन नागर शैली का प्रभाव दर्शाता है। नागर प्रभाव का दूसरा मिश्रण प्रदक्षिणापथ का छतविहीन होना, मंदिरों की बाहरी दीवार पर रथों का नियोजन नागर शैली का परिचारक रहा है। तो बेसर शैली को ऐसा माना जाता है कि नागर और जो आपकी द्रविड़ शैली थी ना, इन दोनों का मिला जुला रूप है, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा। और प्रमुख स्थापत्य में आप देखेंगे डबल का दुध वासप मंदिर, कोकानूर का कालेश्वर मंदिर, मुक्तेश्वर, सिद्धेश्वर, रोमेश, सोमेश्वर, सिद्ध रामेश्वर, हलवीड़ का होयलेश्वर, विरूपाक्ष मंदिर, एलोरा की कैलाश मंदिर, झांसी का दशतावर मंदिर, एलिफेंटा की गुफा मंदिर, ये प्रमुख स्थापत्य कला इस समय के रहे हैं। द्रविड़ शैली, इस स्थापत्य में मंदिर का विमान शीर्ष भाग पिरामिड के आकार में का होता था और इसमें उत्तरोत्तर छोटे छोटे हुए छोटे होते हुए खंडरों में से निर्मित विमान के ऊपर गुम्बदी स्तूपी या स्तूपिका स्थापित होती थी। इस शैली में चौकोर गर्भगृह के चारों ओर प्रदक्षिणापथ होता था। बाद में गोपुरम मुख्य द्वार मंदिर से ही अधिक प्रभावशाली तथा अलंकरण में उत्कृष्ट रूप धारण करते गए। और संक्षेप में आप देखेंगे मुख्य विशेषताएं वर्गाकार या ऊंचे विमान, मंडप, गोपुरम, कलापूर्ण स्तंभों से युक्त बृहद सदन आदि। प्रमुख मंदिर देखेंगे तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर, कांची का कैलाशनाथ मंदिर, गेगेकोंड चोलपुरम का एरावतेश्वर मंदिर, महाबलीपुरम का तटीय मंदिर, ये प्रमुख थे। और ये आप देखिए नागर शैली के प्रमुख मंदिर कोणार्क का सूर्य मंदिर, भुवनेश्वर का परशुराम मंदिर, पुरी का जगन्नाथ मंदिर, अनंत वर्मा चोड़गंग से संबंधित, खजुराहो के मंदिर, पार्श्वनाथ मंदिर, विश्वनाथ मंदिर, कंदरिया महादेव मंदिर। कई बार आप देखते हैं प्रीलिम्स में इस तरह के क्वेश्चन आ जाते हैं कि कौन नागर शैली के प्रमुख मंदिर कौन कौन से हैं, नीचे आपको दे देगा इनमें से कौन है, तो आप लोगों को याद रखना चाहिए। सास बहू का मंदिर, चौसठ योगिनी मंदिर, मोढेरा का सूर्य मंदिर, सोलंकी शास्त्रों द्वारा, ऊसिया के मंदिर, तेली का मंदिर, सहस्त्र बाहु भी कहते हैं इस मंदिर को, ठीक है। तो ये थे आपके क्या थे प्रमुख जो भी आपके पूर्व मध्यकालीन भारत में जो भी शासक हुए, जो भी वंश रहे, उनके बारे में एक ओवरव्यू था, ठीक है।
और अंतिम क्लास में, अगली क्लास में हम लोग क्या करेंगे कि जो आप देखते हैं कौटिल्य का अर्थशास्त्र, मेगस्थनीज की इंडिका, फाह्यान, ह्वेनसांग, कल्हण की राजतरंगिणी, इनके बारे में एक ओवरव्यू ले लेंगे, इन विद्वानों के बारे में भी जान लेंगे। ठीक है, आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। कुछ आपके सुझाव हों, कुछ बताना चाहते हो तो बताइएगा ज़रूर, उन पर भी विचार किया जाएगा।